pimples problem तो टीन एज में बहुत ही कॉमन सी प्रॉब्लम है। टीन एज का कोई भी एज होना, pimples तो निकलते रहते हैं, बार बार निकलते रहते हैं, बहुत कुछ ट्राई करते हैं लेकिन रिजल्ट नहीं मिलता है। तो आज मैं आपको इतने बेनिफिशियल होम रेमेडीज़ और कुछ टिप्स बताने वाली हूँ। गाइज अगर आप ट्राई करते हैं तो मैं डेफिनेटली कह सकती हूँ ना कि आपके pimples हमेशा के लिए चले जाएंगे। अगर है भी है तो वो भी ठीक हो जाएंगे, अगर उनके स्कार्स रह जाते हैं वो भी फेड हो जाएंगे। मैं आपको डेली रूटीन में बताऊंगी कि आपको pimples को ठीक करने के लिए क्या करना है और साथ ही आपको कुछ टिप्स भी बताऊंगी जो कि आपको अवॉइड करने हैं अगर आप पिंपल से हमेशा के लिए छुटकारा पाना चाहते हैं। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, एंड तक देखिएगा। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो या मेरे को फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ऐसी और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए। तो वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाली है, तो बिल्कुल स्किप मत करना, पूरा एंड तक ज़रूर देखना। तो अभी देख लेते हैं वो सारे टिप्स। स्टेप वन में आपको डेली रूटीन में ये फॉलो करना है, वो है ड्रिंक। बहुत ही सिंपल ड्रिंक है, बहुत ही इजी, इसको आपको ज़रूर पीना चाहिए। कुछ नहीं करना है, एक गिलास पानी में एक नींबू डाल के उसको पी लेना है। इससे क्या होता है ना, इंटरनली जो आपका ब्लड है वो प्योरीफाई होता है, जिसकी वजह से आपको pimples की प्रॉब्लम नहीं होती है। हम बाहर से तो बहुत कुछ करते रहते हैं लेकिन इंटरनली ध्यान नहीं देते हैं, इसलिए आप ये सिंपल सा ड्रिंक डेली पिए और आपको pimples की प्रॉब्लम वगैरह नहीं होगी। अगर आपको एक दो pimples हैं या फिर आपको थोड़े कम pimples हैं तो आप ना एक बहुत ही इजी और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव ये ट्रिक कर सकते हो। उसके लिए जो मॉर्निंग आपके माउथ में सलाइवा होता है, जो आप सुबह मॉर्निंग उठते हैं, पानी पीने से पहले भी जब आप मॉर्निंग उठते हैं तो जो सलाइवा होता है, थूक होता है, उसको आपको अपने pimples के ऊपर लगा लेना है। एक बार लगाया, जब वो सूख जाएगा दोबारा फिर लगाइए, ऐसा दो तीन बार आप रिपीट कीजिए। इससे pimples बहुत जल्दी जल जाता है, गायब हो जाता है। ये बहुत अच्छा मेथड है। अगर आप जल्दी से अपने pimples को ठीक करना चाहते हैं, आपको एक दो पिंपल निकल गए हैं तो आप इसे डेली करना है। आपको दो से तीन दिन में ना आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ऐसा करने के बाद नॉर्मल पानी के साथ अपने फेस को आप धो लीजिए तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एक, एक बार इसे ट्राई करके ज़रूर देखना। थर्ड स्टेप में आता है फेस वॉश। फेस वॉश आप वही यूज़ कीजिए अगर आपको pimples हो रहे हैं, जैसे कि आपको जिस पे कुछ नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हो। यहाँ पे मैं हिमालय का दिखा रही हूँ, इसमें नीम है, तो अगर ये एक पतंजलि का है जिसमें नीम और तुलसी फेस वॉश है, ये दोनों बहुत अच्छे फेस वॉश है। अगर आपको pimples हो रहे हैं तो आप इन दोनों को यूज़ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं आपको यही यूज़ करने हैं, लेकिन केमिकल से भरे हुए फेस वॉश आप बिल्कुल यूज़ ना करें, वो आपके pimples को और बढ़ा सकते हैं। इसलिए जो आपको फेस वॉश यूज़ करना है वो बिल्कुल जेंटल सा होना चाहिए, बिल्कुल उसमें ज़्यादा पैराबेन्स या फिर केमिकल से भरा हुआ फेस वॉश अगर आप यूज़ करते हैं तो वो आपकी स्किन को और भी ज़्यादा ख़राब करता है। इसलिए जो फेस वॉश आपको यूज़ करना है वही करना है जिसमें थोड़े नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हो। और जब भी आप फेस वॉश कर लेते हो ना तो उसके बाद हम क्या कर, एक गलती और भी करते हैं कि हम टावल के साथ ज़ोर ज़ोर से अपने फेस को पोंछने लग जाते हैं, जो कि बहुत गलत बात हो जाती है। आपको हमेशा सॉफ्ट टावल का यूज़ करना चाहिए और बिल्कुल हल्के हाथों से आराम से अपने टावल के साथ अपने फेस को साफ़ करना चाहिए।
अभी स्टेप थ्री में आपको ऐसी होम रेमेडी बताने वाली हूँ जिसे कोई भी यूज़ कर सकता है, बहुत ईजी होती है। इसके लिए आपको चाहिए होगा आधा चम्मच KASTURI HALDI। अगर किचन हल्दी है तो आप अवॉइड कीजिए क्योंकि वो आपके फेस के ऊपर कलर छोड़ जाती है। आपको इसमें डालना है रोज़ वाटर। तो आपने इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये आपका सिंपल सी रेमेडी बन के रेडी हो जाएगी जिसे कोई भी यूज़ कर सकता है। आपको ज़्यादा कोई खर्चा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। KASTURI HALDI का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। जहाँ पर आपको pimples है वहाँ पर आप इसको लगा लीजिए। लगाने के बाद आपको सूखने तक वेट करना है। जब जब ये सूख जाएगा तो नॉर्मल पानी के साथ अपने फेस को धो लीजिए। ऐसा आपको डेली करना है। हल्दी जो होती है वो एंटीबैक्टीरियल होती है, जो कि बैक्टीरिया जो pimples को बार बार फैलाते हैं उनको दूर करेगी। तो आपको इसको डेली ट्राई करना है। तो आप देखेंगे कुछ ही दिन में जो pimples की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी। साथ ही अगर pimples के scars भी आपके चेहरे पर रह जाते हैं वो भी फेड हो जाएंगे। अभी बारी आती है फेस पैक की। ये फेस पैक आपको डेली नहीं लगाना है, हफ्ते में दो से तीन बार लगाना है या फिर एक दिन छोड़ के आप लगा सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए होगा कुछ नीम की पत्तियाँ, फ्रेश नीम की पत्तियाँ ले सकते हैं। अगर NEEM POWDER है तो वो भी आप ले सकते हैं। फिर उसके बाद आपको चाहिए होगा एक खीरा। इनको अच्छे से धो के आप मिक्सी में थोड़ा सा पानी डाल के इनको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे तो ये आपका पैक बन के रेडी हो जाएगा। इसको लगाना कैसे है, इसको आपने अपने क्लीन फेस के ऊपर हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है, ज़ोर ज़ोर से मसाज नहीं करनी है, हल्के हाथों से मसाज कीजिएगा। ये फेस पैक बहुत ही अमेजिंग है एक्ने प्रोन स्किन के लिए। अगर आपके चेहरे पे एक्ने हैं, pimples हैं या फिर किसी तरह के कोई दाग धब्बे हैं तो उनको फेड करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। बीस से पच्चीस मिनट आप इसको अपने फेस के ऊपर रखिए, उसके बाद नॉर्मल पानी के साथ आप इसको धो लीजिए। ये सब तो आपने दिन को कर लेना, लेकिन नाइट टाइम में आपको लेनी है थोड़ी सी एलोवेरा जेल। इसको आपको नाइट को भी लगाना है और सुबह आपको जब फेस पैक लगा लेते हो, जो चेहरा धो लेते हो, उसके बाद भी आपको लगाना है। कोई भी ब्रांड के आपके पास एलोवेरा जेल हो, उसको थोड़ा सा लेके हल्के हाथों से मसाज करते हुए ऐसे ही आप रात भर के लिए ऐसे स्किन के ऊपर छोड़ के आपको सो जाना है, चेहरा नहीं धोना है, मॉर्निंग ही उठ के आपको धोना है। अगर आपको बहुत pimples हो रहे हैं तो आप मार्केट की जो क्रीम्स होती हैं बहुत केमिकल से भरी हुई, आप उनको यूज़ मत कीजिए, आप एलोवेरा जेल का ही यूज़ कीजिए। एक तो ये स्किन को काफ़ी अच्छे से हाइड्रेट भी कर देती है और साथ ही pimples वगैरह की प्रॉब्लम को भी दूर करती है। अभी मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसी बैड हैबिट्स जो कि आपको डे टू डे लाइफ में बिल्कुल भी इसको अवॉइड करना होगा अगर आप pimples से जल्दी छुटकारा पाना चाहते हैं। फर्स्ट है कि जो टावल हम अपने बॉडी के लिए यूज़ करते हैं, बॉडी को साफ़ करने के लिए, वही टावल हम अपने फेस के ऊपर लगाने लग जाते हैं। ऐसा आपको नहीं करना है। आपको कोई भी टावल ऐसा लेना है जो बिल्कुल सॉफ्ट टावल हो। आपको फेस के लिए अलग से टावल लेना है। इसलिए अगर आपकी एक्ने प्रोन स्किन है तो आपको बॉडी टावल अलग से रखना चाहिए और आपको फेस के लिए अलग से टावल यूज़ करना चाहिए, वो भी बिल्कुल सॉफ्ट टावल यूज़ करना चाहिए।
सेकंड, हम क्या करते हैं कि अपने फेस के ऊपर अगर pimples हो रहे हैं तो बहुत ज़्यादा स्क्रबिंग करते हैं, जिसके वजह से हमारे pimples और भी ज़्यादा फैलते हैं। आपको स्क्रब बिल्कुल भी नहीं करना है, या फिर हम लेमन का यूज़ करते हैं, बेकिंग सोडा, विक्स, ऐसी बहुत सारी चीज़ें आपको फेस के ऊपर ट्राई नहीं करनी है। अगर आपको pimples हो रहे हैं तो अवॉइड कीजिए कि आप कुछ भी ऐसा ट्राई ना कीजिए। जो मैंने आपके साथ होम रेमेडी शेयर किया है सिर्फ वही आप ट्राई कीजिए। लेमन को फेस पे लगाने से अच्छा है कि लेमन को जो मैंने पहले आपको ड्रिंक बताई है वो पीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एक और भी हम बहुत बड़ी मिस्टेक करते हैं, वो हम फ़ोन पे तो डेली बात करते ही हैं किसी न किसी से। इससे क्या होता है, बात तो आपको ज़रूर करनी चाहिए लेकिन एक बैड हैबिट आपको नहीं करनी है। हम क्या करते हैं कि जब फ़ोन पे बात करते हैं, अगर हमारी स्किन एक्ने प्रोन वाली स्किन है, हमारे चेहरे पे pimples हो रहे हैं, तो हम एक साइड पे बात करते हैं, उसके बाद दूसरी साइड पे करने लग जाते हैं, तो दूसरे साइड भी वही इन्फेक्शन आपको होता है, जिसकी वजह से आपको pimples और ज़्यादा बढ़ते हैं। इसलिए टाइम टू टाइम आप दिन में दो से तीन बार अपने फ़ोन को ज़रूर साफ़ करते रहिए ताकि आपको pimples का इन्फेक्शन ना हो और ज़्यादा आपके pimples ना बढ़े। मेकअप करना तो हम लड़कियों को बहुत अच्छा लगता है, लेकिन अगर आपकी एक्ने प्रोन स्किन है, बहुत आपको pimples निकल रहे हैं, तो अवॉइड कीजिए, आप मेकअप ना कीजिए। जब करते भी हैं तो बहुत ही हल्का, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का मेकअप यूज़ कीजिए, वरना वो आपकी स्किन को बहुत डल कर देता है, वो और भी ज़्यादा pimples क्रिएट होते हैं इससे। इसलिए आप अच्छी क्वालिटी का ही मेकअप यूज़ कीजिए और कम से कम मेकअप यूज़ कीजिए। आई होप आज की वीडियो आप सबके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रही होगी, तो आप ये टिप्स को ज़रूर, सारे टिप्स को फॉलो कीजिए, तो डेफिनेटली मैं कह सकती हूँ आपको पिंपल से बहुत जल्दी छुटकारा मिल जाएगा। और भी ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर वीडियो इतनी भी बेनिफिशियल लगे तो लाइक भी ज़रूर कर देना। तो मैं नेहा मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.